नमस्कार दोस्तो, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल स्टड़ी विद अच्पि स्वामी पर जहां पर आपको हर दिन हाई कोट, SSE, इत्यादी विबागों हेत्व, समय पर डिक्टेशन उपलब्द करवाय जाता है दोस्तो, आज का यह डिक्टेशन 80 सब्द प्रती मिनिट रहेगा, जो स्टार्ट कोगा 5 सेकेंड बाद स्टार्ट महोदय जब तक एहिंदी भासी हिंदी को हिर्दे से स्विकार नहीं करते तब तक वह राष्ट्र भासा का स्थान नहीं पा सकती और यह तबी हो सकता है जब वे यह समझें कि इसमें उनका भी योगदान है और उन्होंने इससे केवल लिया ही नहीं बलकि इसे कुछ दिया भी है और उन पर कोई दूसरी भासा लादी नहीं गई है बलकि यह उनकी ही वासा है मेरे कहने का अर्थ यह नहीं कि आप उनकी ही व्याकरण अपना लें इसका अर्थ यही है कि आप उदारता पूर्वक जितना ले सकते हैं ले लें बासा इसी प्रकार बन सकती है यह भी आवस्यक नहीं है कि उसको स्विकार करने पर आप वही लिखना आरंब कर दें परन्तु जो वे लिखे उसको आप गलत नै समझें आज किसी भी भासा का रूप वही नहीं है जो उसके आरंबिक काल में था उसमें परिवर्तन होता रहता है हिंदी को इतिहास में भी आपको यही बात मिलेगी मैं हिंदी का कोई विद्वान नहीं हूँ पर मैं अपने अनुभव से कह सकता हूँ कि उसमें भी पिछले 5-600 वर्सों में बहुत अंतर पड़ा है तथा पहले की और आज की हिंदी में काफी अंतर है इसलिए नवयुग में जब वह देश की भासा बनने जा रही है तो उसमें थोड़ा अंतर करना भी पड़े तो वह स्विकार कर लेना चाहिए जिससे उसका अन्य प्रदेशों के लोगों के साथ मेल जोल बेट जाए कई एहिंदी भासी लोगों ने भी हिंदी की काफी सेवा की है आपकी राज्येपाल महोदय एहिंदी भासी है और इन्होंने अपनी भासा की बड़ी सेवा की है यह भी हिंदी के पक्स में थे और इन्होंने बड़ा योग दिया जिसके कारण हम सम्विधान सभा में सफल हो सके इनका भी यही विचार है जो मेरा है मैं चाहता हूँ कि इनको भी हिंदी की सेवा करने का आवसर दिया जाना चाहिए उसका फल हिंदी के लिए और देश के लिए अच्छा ही होगा मान पत्र में आपने संस्कृत के संबंद में कहा है मैं जानता हूँ कि हमारे देश में संस्कृत का अध्यन आवश्यक है क्योंकि देश की सभी बासाओं का स्त्रोत वही बासा है संस्कृत से हमारा संबंद अटूट है इसकी पढ़ाई लिखाई कम हो गई है यह हमारे लिए दुख की बात है मैं आसा करता हूँ कि इसकी उन्नती होगी महोदय मैं अपने बारे में कहता हूँ जब मैं छोटा था और कोलेज में पड़ रहा था तब रूस और जापान के बीच युद छिड़ा उस समय समाचार पत्रों में जापान के संबंद में बहुत सी बातें छपा करती थी उनमें एक बात यह भी थी कि जापान में समूरिया जाती के लोगों ने अपने सब अधिकार वहां के राजा को दे दिये थे उसके बाद जापान बड़ी उन्नती कर सका हम लोग यह पढ़कर आस्चर्य और सराहना करते थे उससे बढ़कर हमारे यहां के लोगों ने स्वराज्य स्थापित होने के बाद एक दो वर्स में एक उदाहरन उपस्थित करके दिखाया हम भी अपने हजारों वर्सों के इतिहास को नहीं भूलेंगे जो रियाई स्थे अलग अलग स्थापित हो गई थी और एक प्रकार से भारत कई टुकडों में बंटा हुआ था सब मिलकर एक हो गई हैं उसके बाद हमारे सामने यह प्रस्ण आया की भारत के लोग केवल स्वराज्य से ही सुखी नहीं हो सकते उनको किसी ने किसी प्रकार सुखी बनाना है इस संबंध में सरकार ने अपनी ओर से प्राय है सभी राज्यों में जमिनदारी और जागिरदारी उनमूलन के कानून उपस्थित किये और वे कानून पास हुए प्रसंता की बात तो यह है कि बहुत से स्थानों में कानून उन लोगों की स्विकृति से तथा उन लोगों की सलाह से पास किये जिनकी जमिनदारी और जागिरदारी समाक्त हो जानी थी यह भी देश प्रेम का उदाहरन है उन लोगों ने अपनी संपती का त्याग इसलिए किया कि उससे सारे देश को लाब पहुँचे वह काम भी लगबग पूरा हो गया और पूरा होता जा रहा है हमारे सामने मारग प्रसस्त है और अब हमें इस पर चलने की सक्ती चाहिए हम में परस पर कभी कभी इस प्रकार की संकूचित धार्मित अथवा सामाजिक भावना देखने में आती है जिसके कारण कभी कभी लडाई जगडे हो जाते हैं हम इस चीज को भी दूर करने का प्रेयत्न कर रहे हैं हमारे समिधान में स्पष्ट बता दिया गया है कि कोई चाहे किसी भी धर्म या का क्यों नै हो किसी भी जाती का क्यों नै हो इस देश में सब को समान अधिकार है गरीब से गरीब आदमी को भी वही एक वोट देने का अधिकार है जो की राजा साहब को है या मुझे धर्म के नाम पर किसी प्रकार का भेदभाव नहीं किया जाता है समफ